छोटे बच्चों में अगर एसीएल टीयर हो जाए तो क्या करना है? ये जो पेरेंट्स होते हैं बहुत स्ट्रेस में आ जाते हैं कि सर हमारे छोटे बच्चे को एसीएल टीयर हो गया, इसका आखिर क्या इलाज करना है, क्या इसमें सर्जरी होनी है, क्या इसमें प्लास्टर लगना है, या इसमें रिहैब होना है। ये एक क्वेश्चन है जो कि most of the time unanswered रह जाता है और इसकी बहुत जागरूकता भी नहीं है। तो ये जो वीडियो है ना, ये छोटे बच्चों में एसीएल टीयर के बारे में बताने के लिए बनाया गया है, इसको ध्यान से देखिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr Neeraj Srivastava. मैं एक आर्थ्रोस्कोपी और स्पोर्ट्स इंजरी सर्जन हूं और स्कोपी क्लिनिक वाराणसी में प्रैक्टिस करता हूं और वहां का डायरेक्टर हूं। तो आज हम छोटे बच्चों में अठारह से कम, अठारह साल से कम के बच्चों में एसीएल टीयर क्या होता है, कैसे होता है, इसका इलाज क्या करना है, उसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। देखिए दोस्तों, ऐसा है ना कि जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं ना, जो पाँच साल हुआ या फिर आठ साल हुआ, इनमें तो बहुत अनकॉमन है कि एसीएल इंजरी हो, because ये बहुत इनमें नो हीलिंग पोटेंशियल बहुत अच्छा होता है, प्लस इनमें बहुत ही फ्लेक्सिबिलिटी होती है। बट आमतौर पे आठ साल के ऊपर मैंने ये इंजरीज देखी हुई हैं। हमारा जो यंग पेशेंट रहा है उसको हम ग्यारह साल में भी एसीएल के लिए ऑपरेट भी कर चुके हैं ऑन सेलेक्टेड बेसिस पे। तो ऐसा नहीं सोचना है कि एसीएल लिगामेंट इंजरी बच्चों में नहीं हो सकती है। तो देखिए, जो एसीएल लिगामेंट इंजरी है ना, जब ये एडल्ट्स में होती है तो ये मोस्ट ऑफ the time जो फाइबर एसीएल लिगामेंट के हैं वो ही टूटते हैं, जबकि बच्चों में जो लिगामेंट होता है वो इतना स्ट्रांग होता है कि आमतौर पे ये टिबिया से एक बोन का टुकड़ा लेके उखड़ता है। तो एसीएल जो एवल्जन होते हैं ना टिबियल साइड से, ये ज़्यादा कॉमन है छोटे बच्चों में। Most of the time we see avulsions and not A C L tears. तो एवल्जन में अगर वो एवल्जन बहुत ही कम डिस्प्लेसमेंट में, बहुत ही हल्का सा हिला है अपनी जगह से ना, तो सिर्फ प्लास्टर लगा के या ब्रेस लगा के बच्चे को रेस्ट दे करके एक महीने में जुड़ जानी है, सब कुछ ठीक हो जानी है। अगर वो अपनी जगह से हिल गया है और अपनी जगह पे नहीं बैठा है, तब हमको सर्जरी के बारे में सोचना पड़ता है, क्योंकि उसको अपनी जगह फिक्स नहीं करेंगे तो आगे चल के वो प्रॉब्लम करेगा घुटने में, और हो सकता है कि नी में परमानेंट डैमेज हो और आगे चल के और बड़ी सर्जरी करनी हो, क्योंकि गलत तरीके से जुड़ना भी एक प्रॉब्लम है जिससे कि आपका बच्चे का पैर बाद में पूरा सीधा नहीं हो रहा होता है। तो अगर वो अपनी जगह से गलत जगह पे है तो उसको फिक्स करना कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। उसको हम लोग आर्थ्रोस्कोपिक विधि से बिना किसी चीरे से उसको फिक्स करते हैं। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर यह है कि चूंकि बच्चे में ग्रोइंग फाइसिस होता है, इसलिए उस फाइसिस को हम लोग बचाते हुए फाइशियल स्पेयरिंग तरीके से एवल्जन को फिक्स कर देते हैं, जो कि आर्थ्रोस्कोपिक विधि से हो जाता है और ये भी एक महीने में जुड़ जाता है ब्रेस के अंदर सर्जरी के बाद। उसके बाद आपका बच्चा नॉर्मल तरीके से रहेगा और उसको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। अब आता है दूसरा सेटिंग।
किसी किसी रेयर इंस्टेंसेस में क्या होता है कि जो आपका बच्चा है उसको ACL Injury हुई, लेकिन वो जो उसका लिगामेंट है ना उसमें टीयर हुआ, जैसे कि एडल्ट्स में होता है। अब इसमें अगर आपको टीयर हुआ तो हमेशा बच्चों में हम लोग पहले ब्रेस और रिहैब ज़रूर करते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों में जो हीलिंग पोटेंशियल है ना ये बहुत अच्छा होता है एडल्ट्स की तुलना में, और इसीलिए उसमें हम लोग ब्रेसिंग और रिहैब जरूर देते हैं। और मुझे लगता है कि most of the times most of the times जो हमारे बच्चे हैं ना उनमें लैक्सिटी ख़त्म हो जाती है और वो अपने रूटीन में वापस लौट आते हैं। देखिए, इंपॉर्टेंट ये है ना कि बच्चे को वापस रूटीन में लाना मतलब कि उसको आप ये नहीं बोल सकते कि बेटा तुम खेलो मत, तुम दौड़ो मत, तुम कूदो मत, तुम उबड़ खाबड़ सरफेस पर ना चलो। छोटा बच्चा, उसको इतनी बुद्धि नहीं है, वो जब भी खेलेगा वो सब कुछ करेगा। तो अगर वो सब कुछ कर रहा है और उसको अगर लचक आई तो उसके घुटने में और भी डैमेज, जैसे कार्टिलेज इंजरी या ऑस्टियोकॉन्ड्रल कोई भी इंजरी हो सकती है, या फिर मेनिस्कस का बड़ा डैमेज हो सकता है जैसे कि एडल्ट्स में होता है। तो ये बिल्कुल मत सोचना कि बच्चे में अगर ACL Injury है और उसको लैक्सिटी है और हम छोड़ देंगे, कवर अप कर जाएगा और वो उसको इंजरी नहीं होगी, ऐसा बिल्कुल नहीं होना है। तो अगर आपके बच्चे में रिहैब और ब्रेसिंग द्वारा एसीएल हील हो गया तो ही उसको वापस एक्टिविटी में ले आना है। ये बिल्कुल नहीं सोचना है कि छोटा बच्चा है नहीं करेंगे तो वो अपने आप से ठीक हो जाएगा। जहां ब्रेसिंग से और रिहैब से वो ठीक हो गया, वहां हम भी बिल्कुल नहीं छूना चाहते। छोटे बच्चे में एसीएल रिकंस्ट्रक्शन बिल्कुल भी नहीं करना चाहते। उसके वेरियस रीजन है जो भी आपको मैं गिनाऊंगा। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि रिहैब से और ब्रेसिंग से ठीक नहीं हुआ बच्चा और लैक्सिटी प्रेजेंट है और वो चलते चलते उबड़ खबड़ सरफेस पे गिर जा रहा है, उसका पैर घूम जा रहा है, वो आपको ठीक से बता भी नहीं पाएगा, बस वो बार बार गिरेगा। तो आपको ध्यान देना है कि वो गिर रहा है मतलब उसके पैर में उसको कंट्रोल नहीं है, उसका पैर बार बार घूम रहा है, आगे की तरफ फेंक रहा है, ऐसा कुछ होता है तो हम लोग को उसमें भी सर्जरी करनी पड़ती है। As a sports injury specialist हम हमेशा कोशिश करते हैं कि बच्चों में अवॉइड किया जाए। क्यों? उसके दो कारण हैं। एक कारण तो यह है कि जो भी हम ग्राफ्ट लेते हैं ना, आपके टेंडन के ग्राफ्ट लेते हैं, चाहे वो हैमस्ट्रिंग ग्राफ्ट हो या क्वाड्रिसेप्स ग्राफ्ट हो, तो हैमस्ट्रिंग वगैरह ये सब कुछ बच्चों में अभी उतनी डेवलप नहीं हुए रहते हैं, बहुत ही पतले पतले महीन धागे होते हैं और वो अभी ग्रोन अप फेज में रहते हैं, ग्रोथ हो रही होती है, तो उनको निकालना नहीं चाहिए। तो छोटे बच्चों में हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग मदर का जो ग्रेसिलिस या सेमिटेंडिनोसिस होता है उसको निकालते हैं, क्योंकि वो आपका ही बच्चा है इसलिए उसमें वो रिएक्शन नहीं करेगा। जैसे कि एलोग्राफ्ट होता है ना, वैसे वैसे ही हम लोग पेरेंट्स का निकाल के उसमें कर देते हैं। दूसरे केसेस में क्या है, अब सेकंड प्रॉब्लम क्या आ रही है कि जो आपका बच्चा है उसमें चूंकि फाइसिस अभी है, चूंकि उसकी ग्रोथ अभी हो रही है, उसकी लंबाई बढ़ रही है, इसलिए अगर हमने उसमें ड्रिल्स कर दिए नॉर्मल एडल्ट की तरह, जैसे कि हम ड्रिल करके उसमें टीबिया और फीमर में सॉकेट्स बनाते हैं, अगर वो हमने पूरे पूरे ड्रिल कर दिए तो हो सकता है कि उसमें ग्रोथ डिस्टर्बेंसेस हो जाए, उसका जो पैर है ना वो टेढ़ा मेढ़ा आगे बढ़े। तो उससे बचने के लिए हम लोग पहले तो अवॉइड करने की कोशिश करते हैं। अगर मान लो मजबूरी में सर्जरी करना भी पड़ गया हमको तो फाइशियल स्पेयरिंग सर्जरी करते हैं। फाइशियल स्पेयरिंग सर्जरी में क्या होता है कि केवल एपिफाइसिस के अंदर ही ड्रिल करके हम लोग पूरा पूरा एसीएल खत्म कर देते हैं करके। इसको करने का तरीका एग्जैक्टली ऑल इनसाइड की तरह से होता है, जिसको कि हम लोग देखते वक्त सियाम मशीन की मदद में देखते हुए करते हैं। और फाइशियल स्पेयरिंग एसीएल रिकंस्ट्रक्शन कर देने से आपके फाइसिस में भी कोई भी डैमेज नहीं होता है। तो हम लोग पेरेंट्स का टेंडन लेकर के फाइशियल स्पेयरिंग एसीएल रिकंस्ट्रक्शन कर देते हैं और बच्चा आपका परफेक्टली नॉर्मल हो जाता है। रिकवरी जो बच्चों में है वो एडल्ट की तुलना में बहुत फास्ट है। अब आता है वो फेज कि चौदह साल से अठारह साल के बीच का बच्चा है, अब क्या करना है। अब मान लो अगर वो फीमेल है तो चौदह साल में फीमेल की ग्रोथ ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी होती है। Fourteen to fifteen is maximum time जब तक कि फीमेल की हाइट बढ़ती है, उसकी एपिफाइसिस क्लोज हो चुकी होती है। तो उसको हम एडल्ट की तरह ही ट्रीट करते हैं। उसका टेंडन चौदह साल में हमको पेरेंट का टेंडन छूने की जरूरत नहीं पड़ती है, हम बच्चे का टेंडन ही निकाल सकते हैं। टेंडन अच्छा खासा ग्रोथ हो चुका होता है, उसका टेंडन निकाला। अगर फीमेल है तो चौदह साल में उसको हम एडल्ट की तरह ट्रीट करके उसका एसीएल बना देते हैं। अगर वो मेल है तो मेल्स में जो ग्रोथ होती है ना वो सत्रह अठारह साल तक होती है, लंबाई उनकी बढ़ती है। तब हम लोग अगर उसका एक्सरे करके देखते हैं और फाइसिस अगर खुला हुआ है तो physeal sparing all inside type technique से उसका हम लोग एसीएल रिकंस्ट्रक्शन करते हैं। और अगर मान लो हमको ये लगता है कि अभी उसका बचा हुआ है अभी कुछ ग्रोथ और अभी उसको उतनी लचक नहीं है, तो कई बार हम लोग बोलते हैं बेटा तुम एक साल बाद अपनी सर्जरी कराओ, एक साल तक ब्रेसिंग करो। और अभी बच्चा भी इतना समझदार हो चुका होता है, उसको बोलते हैं कि स्पोर्ट्स में मत जाओ, आड़े टेढ़े से मत दौड़ो, उबड़ खाबड़ सरफेस पे मत जाओ, तो एक साल तक वो लचक ना आए और ब्रेस पहन के वो समझ करके एक साल निकाल देगा। उसके बाद जब वो एडल्ट होगा तब उसकी सर्जरी करेंगे। तो ये भी एक ऑप्शन होता है। अगर आपका एडल्ट जो बच्चा है ना वो अभी एडल्ट होने वाला है और एक दो साल पहले ही उसको चोट लग गई, मान लो सोलह साल में चोट लग गई, तो उसको एक दो साल हम लोग टाल भी सकते हैं अगर ग्रॉस लैक्सिटी नहीं है तो। तो ये सब था पूरा पूरा समझाना कि एसीएल एवल्जन छोटे बच्चों में कैसे ट्रीट करना है। अगर उनको पूरा एसीएल टूट गया लिगामेंट, छोटे बच्चे हैं दस बारह साल के, तो कैसे ट्रीट करना है। अब अगर चौदह साल के ऊपर का हो गया तो अगर वो फीमेल है तो कैसे ट्रीट करना है, और अगर वो मेल है तो कैसे ट्रीट करना है। तो हमें लगता है कि हमने सारा कुछ इसमें कवर कर लिया है। बाकी सर्जरी के बाद का प्रोसेस, रिहैब सब कुछ सेम रहता है एडल्ट से। बच्चे आपके और भी फास्ट ग्रोथ करते हैं और भी बढ़िया रिकवरी करते हैं।
अच्छी बात एक यह है कि बच्चों में ना, छोटे बच्चों में जो मेनिस्कस होता है ना, उसका वैस्कुलराइजेशन बहुत अच्छा होता है। तो most of the time meniscus heals very well. तो मेनिस्कस रिपेयर के भी रिजल्ट्स बच्चों में बहुत अच्छे हैं। तो अगर मेनिस्कस भी टीयर हुआ तो उसको भी हम रिपेयर कर देते हैं, उसमें डर नहीं होता कि उसमें हील नहीं होगा, क्योंकि जब आप छोटे बच्चे रहते हैं तो आपका मेनिस्कस फुल्ली वैस्कुलराइज होता है, जबकि एडल्ट्स में ये सिर्फ अंदरूनी हिस्से में ही वैस्कुलराइज रहता है। तो बच्चों में कुछ हमको एडवांटेजेस भी मिलते हैं, कुछ डिसएडवांटेजेस भी मिलते हैं। तो केस टू केस सिलेक्शन करके हम लोग सर्जरी या फिर रिहैब या ब्रेसेस प्लान करते हैं। तो इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट्स रह जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के हमसे बात कर सकते हैं, हम आपको इसका रिप्लाई करेंगे। अपना ख्याल रखिए।